इमानदारी के मिसाल ड्राइक्लीन करने आये कपड़े की जेब में निकले पचास जार संचालक ने वापस ग्राहक को लौटाई शिवपरी मद्वर्देश के शिवपरी जुले के शक्तिपुरम खुडा में रहने वाले ड्राइकलीन संचालक के यहां कपड़े ड्राइकलीन के लिए आये थे तभी कपड़े की जेब में से 50,000 उपे निकले तभी ड्राइकलीन संचालक ने उन पैसों को ग्राहक को वापस कर इमानदारी की मिसाल पेश की है जानकारी के नुसार नियू सूपर लॉंडरी के संचालक पंचम रजक ने बताया कि बुदुबार को किसी ग्राहक के कपड़े ड्राइकलीन के लिए आये थे तभी कुरुबार को जब उन कपड़ों को ड्राइकलीन किया गया तो एक कपड़े की जेब में कुछ दिखाए दिया जब खोल कर देखा तो उसमें 500 के 100 नोट थे जो की 50,000 थे जिसकी सूचना तुरंत पंचम रजक ने फोन पर ग्राहक को दी और आज शुकरवार को ग्राहक के घर पर पहुचे जहां उन्होंने ड्राइकलीन कईये हुए कपड़ों के साथ 50,000 वग्राहक को वापस दे कर इमानदारी की मिसाल पेश की है पंचर रजक ने बताया कि उन्हें किसी प्रकार का लालश नहीं आया और जिसकी अमानत थी उन्होंने उसे वापस करके अपना फर्ज निभाया ग्राहक ने खुश होकर 200 रुपे की इनाम लॉंडरी के संचालक पंचर रजक को भेट की साथ ही धन्यवाद भी दिया अब आपको वापस करना जाहते हैं जिसकी एकमे उसको जिनेर बाद है जाहते हैं अब पच्छास रुपे थे आपके मन में लालच वगर कुछ ऐसा आया कि नहीं आया जाए नहीं किसी पैसे पैसे नहीं नहीं था नहीं था नहीं तो आपके पैसे नहीं है और यह वापस कर दिए हैं